जय हिंद दोस्तों, 31 अक्टूबर 2023 को CISF Tradesman का Exam देने अगर आप भी जा रहे हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देख लेना, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आप सभी को बताएंगे कि कुल कितने बच्चे CISF Tradesman का Exam देंगे और दूसरे नंबर पर आपको हम ये बताएंगे कि इस भर्ती में अब Competition कितना रहेगा और साथ ही बताएंगे कि Exam में एक सीट पर कितने बच्चे फाइट कर रहे होंगे। ये जानकारी आज इस वीडियो में हम आप सभी को देने वाले हैं और साथ ही आपको ये बताएंगे कि अभी आप सभी जानते हैं कि 10 दिन का समय है, तो 10 दिन के अंदर आप सभी CISF Tradesman की तैयारी कैसे कर सकते हैं, इसकी भी जानकारी आज मैं आप सभी को इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो कंप्लीट जरूर देखना मेरे भाई, क्योंकि Exam देकर जब आप घर पर आएंगे तो जो आपकी कट ऑफ यहाँ पे बन के आएगी, कट ऑफ आपका बहुत ही अलग बन के आने वाला है। आपकी बार स्टेट लेवल कट ऑफ नहीं आएगी। ऐसा नहीं है कि अगर आप यूपी से हैं, यूपी से अगर आप Exam दिए हैं तो यूपी का कट ऑफ बन के नहीं आएगा। 3 4 6 स्टेट मिलाकर यहाँ पे कट ऑफ आपका बनाया जाएगा। कैसे क्या होने वाला है मैं आपको वीडियो में हर चीज़ समझा दूंगा, तो वीडियो को कंप्लीट देख लेना ताकि सारे डाउट्स आपके क्लियर हो जाएं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, फटाफट जाकर आप सभी टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि भर्ती जुड़ी अपडेट आपको वहाँ पर भी दी जाती है। और साथ ही बता दें, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए हमेशा अपडेट पाने के लिए। अभी आपके सामने जो नोटिस दिख रहा है, हो सकता है आप इस नोटिस को पहले देख चुके हों, लेकिन आज मैं आप सभी को जो इस नोटिस में बताने वाला हूं वह जान लेना आप सबको काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। देखें यहाँ पे लिखा गया है कांस्टेबल ट्रेड्समैन 2022 इन CISF, क्योंकि ये वैकेंसी 2022 की थी और अभी तक इसका Exam नहीं हुआ है। अब 31 अक्टूबर को इसका Exam होने वाला है। सेकंड शिफ्ट में सभी का Exam यहाँ पे कंडक्ट करवा लिया जाएगा। अब हम आप सभी को बता दें मेरे भाई, ध्यान दीजिएगा, जैसे जैसे मान मान लेता हूँ यहाँ पे कि CISF जो वैकेंसी आती है वो जोन वाइज आती है। जैसे मान लेते हैं यहाँ पे कि दिल्ली जोन है, ठीक है, तो दिल्ली जोन में कितने स्टेट आ रहे हैं ध्यान दीजिएगा। दिल्ली जोन में हरियाणा आ रहा है, हिमाचल प्रदेश आ रहा है, जम्मू कश्मीर आ रहा है, लद्दाख आ रहा है, पंजाब आ रहा है, चंडीगढ़ आ रहा है, राजस्थान आ रहा है। तो इतने स्टेट को मिलाकर यहाँ पे टोटल 7028 बच्चे Exam देने वाले हैं। कितने देने वाले हैं? 7028 बच्चे Exam देने वाले हैं, वो भी इतने स्टेट को मिलाकर, ठीक है। तो इतने स्टेट को मिला लेते हैं तो यहाँ पर एक जोन तैयार होता है। वो जोन कौन सा है? यहाँ पे दिल्ली जोन है, ठीक है। तो दिल्ली जोन को जब आपका Exam हो जाएगा और जब आपकी कट ऑफ आएगी तो आपकी कट ऑफ यहाँ पे जोन वाइज आने वाला है, ठीक है। मतलब इतने स्टेटों को मिलाकर आपकी कट ऑफ बनाई जाएगी और इतने स्टेट में बात करें तो यहाँ पर तो 7028 बच्चे Exam देने वाले हैं। अब आप सभी मेरी बात को यहाँ पे समझ गए होंगे, ठीक है। अब देखिए आप सभी यहाँ पर दूसरा जोन है आप सभी का एनसीआर दिल्ली, ठीक है। तो एनसीआर में तीन स्टेट आते हैं, तीन स्टेट है, एक है आपका दिल्ली, दूसरा है आप सभी का उत्तर प्रदेश और तीसरा है आप सभी का उत्तराखंड। तो इन तीन स्टेट को मिलाकर आपका एनसीआर जोन तैयार किया गया है। और इन तीन स्टेट के कितने बच्चे हैं Exam देने वाले? टोटल बच्चे यहाँ पर हैं आठ हज़ार पचपन बच्चे। इन तीन स्टेट को मिलाकर आठ हज़ार पचपन बच्चे Exam देने वाले हैं। और Exam के बाद जब आपकी कट ऑफ बनेगी तो दिल्ली, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड स्टेट, तीनों स्टेट को मिलाकर आपकी कट ऑफ यहाँ पे बनाई जाएगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको अब की बार देखने को मिलने वाला है। और साथ ही आपको बता दें, इसी प्रकार देखिए यहाँ पे जोन बहुत सारे बनाए गए हैं। देखिए इतने जोन एक में हैं, उसके बाद देखिए यहाँ पे जोन काफ़ी स्टेट को मिलाकर यहाँ पे एक जोन तैयार किया गया है, ठीक है। उसी प्रकार से अगर आप सभी को पीडीएफ चाहिए तो आप सभी टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि हम इस पीडीएफ को वहीं पर सेंड कर देंगे, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, अब हम ये बात करने वाले हैं कि आखिर Competition कितना है, ठीक है, कुल कुल कितने बच्चे Exam देने वाले हैं। तो मेरी बात ध्यान सुनिएगा, इस पीडीएफ में बताया गया है कुल तैंतीस हज़ार एक सौ छप्पन बच्चे Exam देने वाले हैं और इसी तैंतीस हज़ार एक सौ छप्पन में मेल भी शामिल हैं, फीमेल भी शामिल हैं। तो दोनों मिलाकर यहाँ पर तैंतीस हज़ार एक सौ छप्पन बच्चे CISF Tradesman का Exam देने वाले हैं। अब यहाँ पर बात ये निकल के आती है, सर हमको ये बता दीजिए Competition कितना रहेगा, एक सीट पर कितने बच्चे पेपर देने वाले हैं। तो मेरे दोस्त आपको बता दें कि जिस प्रकार से यहाँ पे लिखा गया है कि तैंतीस हज़ार एक सौ छप्पन, आप सभी देखिएगा क्या लिखा है, तैंतीस हज़ार एक सौ छप्पन, इसको डिवाइड कर दीजिए कितने से, वैकेंसी कितनी निकल के आई हुई थी, सात सौ सतासी वैकेंसी। तो हम यहाँ पर इसको लिख देंगे। अब हम इसको यहाँ पे डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो इसको अगर आप सभी डिवाइड करेंगे तो अप्रॉक्स यहाँ पे इकतालीस निकल के आता है। मतलब टोटल यहाँ पे ये बन रहा है कि एक सीट पर टोटल यहाँ पे इकतालीस बच्चे फाइट कर रहे होंगे Exam में। तो आप सभी देख सकते हैं Competition किस लेवल का है। अगर आप तैयारी करेंगे तो आप सभी इस Exam को क्वालिफाई कर सकते हैं। लेकिन चलिए हम बात कर लेते हैं इधर कि आप सभी Exam को क्वालिफाई कैसे कर सकते हैं इतने कम समय के अंदर। तो मेरे भाई आप सभी को स्क्रीन पर दिख रहा होगा जीके हिंदी रीजनिंग के वो क्वेश्चन इस पीडीएफ में शामिल किए गए हैं जो कि टीसीएस आपका Exam ले रही है। तो पीछे कई फोर्स का Exam टीसीएस कंपनी ने ले लिया है। तो उसमें से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि हर बार रिपीट होते हुए दिख रहे हैं, उन्हीं क्वेश्चनों को यहाँ पर तीन सौ प्रश्नों का संग्रह अलग किया गया है। आपको बता दें कि इसी पीडीएफ में आपको पिछले साल के भी कुछ क्वेश्चन मिल जाएंगे जिसमें आपको जीके हिंदी रीजनिंग के वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ उनचास रुपये में। जी दोस्तों, सिर्फ फोर नाइन रुपीज़ में आपको यहाँ पे पूरा तीन सौ क्वेश्चन मिल रहा है। अगर आप उनचास और पचास रुपए की लालच ना करते हुए इस पीडीएफ को परचेस करके यहाँ पे अपनी पढ़ाई करते हैं मेरे भाई, तो ये पीडीएफ उन्हीं के लिए खास करके बनाई गई जिनका Exam आगे आने वाले पंद्रह दिन में या फिर दस दिन में उनका Exam है। तो उन सभी बच्चों के लिए इस पीडीएफ को तैयार किया गया है कि जल्दी से यहाँ पे इन तीन सौ क्वेश्चन को पढ़ लेंगे जो कि हर बार Exam में रिपीट भी होते हुए आ रहे हैं। और अगर इन क्वेश्चन को आप सिर्फ पढ़ लेते हैं तो इससे आपको एक यहाँ पे क्राइटेरिया पता चल जाएगा कि हाँ इस टाइप के क्वेश्चन Exam में पूछे जा रहे हैं। तो ये आप सबके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। और CISF Tradesman की बहुत सारे बच्चों ने लेकर इसको पढ़ लिया है, तो आप पीछे मत रह जाना। आप यहाँ पे उनचास पचास रुपये की लालच ना करते हुए इस पीडीएफ को लेकर आप सभी पढ़ सकते हैं, जिसमें आपको पिछले साल के प्रश्न मिल रहे हैं। और साथ ही बात करें सिर्फ और सिर्फ फोर नाइन रुपीज़ में, केवल उनचास रुपये में आपको यह पीडीएफ मिल जाएगी। यहाँ पर आपको बारकोड दिख रहा होगा, आप सभी इसको स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं और पेमेंट का स्क्रीनशॉट लेकर आपको इस दिए गए व्हाट्सअप नंबर पर भेज देना है। आपको टीम द्वारा यहाँ पे पीडीएफ प्रोवाइड करा दी जाएगी। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे भाई, अगर आप सभी इसको लेकर पढ़ते हैं तो आपका स्कोर यहाँ पे डेफिनेटली हाई जाएगा ही जाएगा।
तो मेरे भाई मैंने आपको यहाँ पे सारी जानकारी दे दी है, मुझे नहीं लगता कि अब कुछ जानकारी यहाँ पे छूटी हुई है। लेकिन अगर मैं आपको बताऊँ तो आप सभी को पढ़ना किस प्रकार से है, तो मेरी बात ध्यान सुनिएगा। आप जो भी समय बचा हुआ है, मैंने बताया आप सभी पीडीएफ लेकर एक बार पढ़ लीजिए, तो आप उसको लेकर एक बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद उसके बाद करना क्या है, मेरी बात ध्यान सुनिएगा। उसके बाद आपको मैथ और अपना रीजनिंग, इन दो टॉपिक को आपको लगातार प्रैक्टिस करते रहना जब तक आपका एग्जाम यहाँ पर हो नहीं जाता, तब तक आपको इन दोनों सिलेबस का प्रैक्टिस करते रहना है, क्योंकि आप सबके स्कोर को बढ़ाने के लिए यहाँ पे मैथ और रीजनिंग काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है, तो आप इसको लेकर पढ़ सकते हैं। और साथ ही बात करें अपने बुक से प्रैक्टिस करिए मेरे भाई, कहीं आपको जाने की जरूरत नहीं है। आपका जो बुक है, आप किसी न किसी बुक को पढ़ रहे होंगे तो आप उसी बुक को उठाइए और मैथ और रीजनिंग के जितने भी सवाल हैं सभी को यहाँ पर धकाधक हल करिए मेरे दोस्त, क्योंकि आप सबको यहाँ पर सिलेक्शन लेना है, समय बहुत कम है। अगर आप यहाँ पे 10 दिन तैयारी कर लेंगे तो आप सभी CISF Tradesman की जॉब पा सकते हैं, क्योंकि जितने पानी में आप हो उतने पानी में अगला बंदा भी है। इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि CISF Tradesman की कोई भी तैयारी नहीं कर रहा था, कोई भी बंदा तैयारी नहीं कर रहा था CISF Tradesman की। अचानक यहाँ पे एग्जाम डेट आ गई है, सभी एक जैसे हैं, जो यहाँ पे थोड़ा सा आगे से बढ़ जाएगा उसका यहाँ पे सिलेक्शन हो जाना है, कोई उसको रोक नहीं सकता। तो अगर आपके दिमाग में थोड़ी सी भी बात यहाँ पे घुस गई होगी तो आप सभी फटाफट पढ़ाई शुरू कर दीजिए। मैंने आपको बता भी दिया आप सभी कैसे पढ़ सकते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपको बता दिया कहाँ से आप सभी ले सकते हैं, सब हर चीज़ मैंने आपको बता दिया है। अगर आपको वीडियो थोड़ी भी अच्छी लग गई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पे जरूर प्रेस कर ले मेरे भाई, ताकि आपको सारी जानकारी इस चैनल के माध्यम से हमेशा मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक शानदार अपडेट साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।